Hello everyone, welcome to my class. आज के इस क्लास में हम समझेंगे addition and subtraction of rational numbers. पिछली क्लासेस में मैंने आपको फ्रैक्शन का एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन एक्सप्लेन किया है, तो इसको भी ऐड एंड सब्सट्रैक्ट तो वैसे ही करते हैं, बट इसमें बच्चों को साइन को लेके काफ़ी प्रॉब्लम होती है कि पॉजिटिव मीन्स निगेटिव नंबर के साथ कैसे ऐड करेंगे या इंड में इनका साइन कैसे लगेगा। तो चलिए आज की इस क्लास में हम इसे समझते हैं। पहले हम एडिशन करते हैं, उसके लिए मैंने कुछ क्वेश्चंस लिया हुआ, फिर आगे हम सब्सट्रैक्शन भी इसका सीखेंगे। तो first question is two upon three and four upon five, ये दो Rational numbers है, इसे हम ऐड करेंगे। तो सिंपली पहले हम इसे यहाँ लिख लेते हैं टू अपॉन थ्री प्लस आपको क्या है फोर अपॉन थ्री। देखिए इसमें दोनों में पॉजिटिव नंबर है, ठीक है। तो इसको सिंपली आप उसी तरह से करेंगे जैसे फ्रैक्शन में करते हैं। फर्स्ट क्या करते हैं, अगर नीचे का नंबर मीन्स डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे और नंबर को इक्वल करेंगे, और अगर डिनोमिनेटर इक्वल रहता है तो डायरेक्ट आप यहाँ पे इसे कॉमन ले लेंगे। तो पहले हम इसका एलसीएम लेते हैं, तो फाइव एंड थ्री का एलसीएम क्या होगा, थ्री एंड फाइव का फिफ्टीन होगा, क्योंकि इनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। तो सिंपली इसका एलसीएम हो गया फिफ्टीन। हम एक लाइन में इजी वे में इसको सॉल्व करते हैं, समझते हैं। चलिए फिफ्टीन इसका हो गया एलसीएम, ठीक है। अब क्या है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन है, तो आपको क्या करना है, टू में फाइव से मल्टीप्लाई करना है, टू फाइव ज़ा टेन। देखिए इसमें दोनों पॉजिटिव नंबर है इस क्वेश्चन में, इसलिए ये एकदम सिंपली फ्रैक्शन की तरह ही होगा। सेकंड क्या है, ये देखिए फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन मीन्स फोर में थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो फोर थ्री ज़ा होगा ट्वेल्व। आप चाहिए तो इसको कई स्टेप में करिए या शो करिए, मीन्स टू इसको अलग अलग पहले आप मल्टीप्लाई करके दिखाइए या डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अब ये दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव है, मीन्स ऐड हो जाएगा टेन एंड ट्वेल्व का ऐड होगा, हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन। अब इसे जो है फाइव से हम सॉल्व कर सकते हैं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो यहाँ पे फोर एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो इस तरह से हमने इसको फाइव से कैंसिल किया और इस तरह से आ गया answer four upon three. Second question is minus three upon seven and one upon three. इसको सिंपली हम यहाँ लिखते हैं, देखिए एडिशन, अब यहाँ पे देखिए एक पॉजिटिव है और एक निगेटिव है, इस क्वेश्चन में दोनों निगेटिव है, यहाँ पे दोनों पॉजिटिव है, तीनों केसेस के क्वेश्चंस मैंने लिए हुए हैं, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं, minus three upon seven plus one upon three. Simply इसमें भी क्या करेंगे, डिनोमिनेटर चेंज है, एलसीएम लेंगे, डिनोमिनेटर सेम होता तो डायरेक्ट आप यहाँ कॉमन ले लेते हैं। सेवन एंड थ्री का एलसीएम क्या होगा, ट्वेंटी वन होगा। आप अगर एलसीएम निकालना नहीं आता है तो मेरे आप वीडियोस में पिछले देख सकते हैं। सेवन एंड थ्री का एलसीएम हो गया ट्वेंटी वन, आपने यहाँ सिंपली ट्वेंटी वन लिया। अब ये देखिए सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन है, मीन्स ऊपर के नंबर में न्यूमरेटर में आपको थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो अगर थ्री में थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो नाइन होगा एंड प्लस माइनस का मल्टीप्लाई है तो ये हो जाएगा माइनस नाइन प्लस थ्री सेवन सा वन में सेवन से होगा तो सेवन हो गया, तो इस तरह से आ गया minus nine plus seven upon twenty one. ठीक है, अब यहाँ पे आपको समझना है, देखिए एक माइनस एक प्लस, अब क्या होगा इसमें सब्सट्रैक्शन हो जाएगा, तो हो जाएगा ना-, नाइन में से सेवन माइनस होगा टू होगा एंड नीचे आ गया ट्वेंटी वन। ठीक है, अब एक चीज आपको और देखना है, जब आप सब्सट्रैक्ट करेंगे तो जो बड़ा डिजिट होगा उसका साइन लगेगा। देखिए तो यहाँ पे किसका साइन लगेगा, नाइन का, क्योंकि ये निगेटिव साइन के साथ है, नाइन बड़ा है, तो ये answer is minus two upon twenty one. अब थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन में देखिए दोनों ही नंबर निगेटिव है, दोनों फ्रैक्शंस क्या है, निगेटिव है, तो इसे हम पहले लिख लेते हैं, फिर आगे इसको सॉल्व करते हैं। माइनस फोर अपॉन फाइव, ये क्वेश्चन नंबर थ्री है and this is two. Minus four upon five plus क्या है, माइनस थ्री अपॉन सेवन। आप जब देखिए निगेटिव साइन है तो आप डा-, इसको ऐसे ब्रैकेट में ले लीजिए, प्लस क्या है minus three upon seven equal to देखिए क्या हो जाएगा, हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, हम इसको लॉन्ग में शो भी कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्या करते हैं, कर सकते हैं ब्रैकेट ओपन कर देंगे तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस। ठीक है, तो आप minus four upon five minus three upon seven भी करके सॉल्व कर सकते हैं, या हम इस साइन को हम बाद में ओपन करें, ये भी हो सकता है। ठीक है, तो फाइव एंड सेवन का थर्टी फाइव एलसीएम हो जाएगा। हम इस साइन को ब्रैकेट में इसी तरह लेते हैं, फाइव एंड सेवन का एलसीएम हो जाएगा थर्टी फाइव। अब क्या है, फाइव सेवन दा थर्टी फाइव है तो फोर फाइव फोर सेवन दा भी हम लेंगे। देखिए एक चीज समझिए, जिस नंबर से हम डिनोमिनेटर में, अ, मल्टीप्लाई करते हैं सेम उसी नंबर से हम ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे। मीन्स जो एलसीएम होता है, जैसे यहाँ पे एलसीएम आया थर्टी फाइव, तो क्या क्यों एलसीएम थर्टी फाइव आया, क्योंकि फाइव सेवन दा थर्टी फाइव आया, तो आपने इसे थर्टी फाइव किया तो आपको सेम नंबर से न्यूमरेटर में भी मल-, मल्टीप्लाई करना है। तो फोर में जब आप सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी एट, तो फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो माइनस है, माइनस फोर है तो माइनस ट्वेंटी एट हो गया, ब्रैकेट में ले लिए, प्लस सेवन में थ्री से है तो आप थ्री में थ्री से करेंगे, सेवन में सॉरी फाइव से, सेवन फाइव से थर्टी फाइव, तो आप थ्री में फाइव से करेंगे, फाइव थ्री से क्या हो जाएगा फिफ्टीन, और माइनस का साइन इसी तरह से रहेगा। ठीक है, और आगे आ जाएगा देखिए minus twenty eight plus fifteen, जब दोनों साइन निगेटिव है, आप सिंपली इसको माइन, इसको जो है इसको हम दोनों तरह से आपको करके दिखा देते, पहले आप इस तरह से देख लीजिए, फिर इसका जो सेकंड प्रोसेस है हम उस तरह से भी सॉल्व करेंगे। तो दोनों को देखिए माइनस माइनस है, दोनों ऐड होगा और साइन माइनस का लगेगा। देखिए जब प्लस प्लस हो गया तो प्लस का साइन, जब प्लस और माइनस होता है तो क्या होता है, प्लस और माइनस के केस में होता है एक जो है जो डिजिट बड़ा होता है उसका साइन लग जाता है। मीन्स अगर प्लस का अगर जो है माइनस साइन वाला डिजिट बड़ा तो आप उसका साइन लगाएंगे और प्लस वाला है तो आप कुछ लगाएंगे नहीं, उसको तो हम एज it is छोड़ देते हैं। तो इसमें देखिए दोनों निगेटिव है तो आपका सिंपली निगेटिव का साइन आएगा।
Minus and twenty eight and fifteen को ऐड करेंगे तो हो जाएगा forty three upon thirty five. ठीक है, आप इस तरह से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और चाहें तो आप हम थोड़ा डिटेल में भी आपको एक क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखा देते हैं। जैसे माइनस फोर अपॉन फाइव है, इसी सेम क्वेश्चन को ही हम यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। Minus four upon five plus minus three upon seven है, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, minus four upon five and ये ब्रैकेट इससे प्लस माइनस का जब मल्टीप्लाई होता है तो क्या आता है, प्लस माइनस के मल्टीप्लाई में माइनस का साइन होता है, तो इस तरह से ब्रैकेट आपने ओपन किया तो ये माइनस हो जाएगा and minus three upon seven हो जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस के साइन में माइनस होता है, अगर माइनस माइनस होता है तो प्लस होता है, ये जो कि आगे के क्वेश्चन में जब हम आपको सब्सट्रैक्शन एक्सप्लेन करेंगे तो उस केस में हम आपको समझाएँगे कि किस तरह से होता है। तो ये minus four upon five and minus three upon seven हो गया। आप सिंपली उसी तरह से अब इसको सॉल्व करेंगे, थर्टी फाइव इसका एलसीएम हो गया, ऊपर आपने सेम जैसे मैंने बताया है वैसे आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फोर फाइव सेवन जा है तो फोर सेवन जा करेंगे, minus twenty eight and minus fifteen ऊपर हुआ और इसको minus twenty eight minus fifteen add होगा and minus forty three upon thirty five आ जाएगा। ओके, सॉरी, तो ये हो गया एडिशन के कुछ क्वेश्चन। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और Rational number के सब्सट्रैक्शन को सीखते हैं। सब्सट्रैक्शन के यहाँ तीन क्वेश्चन है, चलिए एक करके एक को सॉल्व करते हैं, समझते हैं। First question is two upon three from minus five upon seven, means five upon seven से क्या सब्सट्रैक्ट करना है, two upon three means minus two upon three आपको सब्सट्रैक्ट करना है। सेम उसी तरह से करेंगे, सेवन एंड थ्री का एलसीएम लेंगे, होगा ट्वेंटी वन, डायरेक्ट ही करते हैं, लेकिन चलिए आपको एक क्वेश्चन में हम समझा देते हैं कि किस तरह से किया जाता है। जैसे आपको क्या करना है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन है, ठीक है, तो आपने नीचे यहाँ ट्वेंटी वन लिया एंड जो है सेवन में थ्री से है तो आपको में फाइव में थ्री से करना होगा, means minus five multiply by three, okay, फिर माइनस नीचे फिर ट्वेंटी वन है, देखिए इसमें भी इसका भी एलसीएम twenty three sorry twenty one है, तो मीन्स क्या हुआ थ्री सेवन सा है तो आपको टू में सेवन से करना है। ओके, तो टू में सेवन से आपने किया, माइनस ये है बीच में टू सेवन सा, तो हम ये अलग जो है नहीं करते, डायरेक्ट आपको करते हैं, क्योंकि क्लास सेवेंथ एट्थ नाइन्थ में बच्चे इतने समझदार हो सके जाते हैं कि वो डायरेक्ट ही इन सब क्वेश्चंस को करें। तो आपको ये ज़रूरत है, अगर आपके टीचर्स देखते हैं तो आप इस स्टेप को शो करिए, बट डायरेक्ट जैसे मैंने आपको ऊपर ये क्वेश्चन में दिखाया, आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं। ठीक है, सिंपली अब फाइव थ्री देखिए फिफ्टीन हुआ, आपने यहाँ लिखे fifteen upon twenty one minus fourteen upon twenty one.
ओके, अब इसको आगे हम इस तरह से चलिए सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए, अब जब एलसीएम जो निकल गया, मीन्स अब इस, अब क्या करना है आपको, ये नीचे ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन है, नीचे आपको ट्वेंटी वन कॉमन लेना है। इसको मैंने थोड़ा लॉन्ग में आपको दिखाया, minus fourteen, sorry minus fifteen and minus fourteen, दोनों माइनस है। देखिए माइनस माइनस, जब दो साइन माइनस माइनस होता है तो दोनों नंबर ऐड हो जाएगा, ठीक है, ये चीज समझना है। दोनों माइनस है तो ऐड होगा, दोनों प्लस है तो ऐड होगा, एंड एक माइनस और एक प्लस है तो सब्सट्रैक्ट होगा, और जो, अ, बड़े डिजिट का नंबर, अ, साइन होगा वो हम लगा देंगे, मीन्स फॉर, ठीक है। तो ये दोनों माइनस है तो ऐड हो गया, फिफ्टीन प्लस, अ, फोर्टीन क्या होगा, ट्वेंटी नाइन, एंड दोनों पे निगेटिव साइन है तो सिंपली यहाँ पे निगेटिव साइन हो गया, एंड ये अपॉन नीचे ट्वेंटी वन, तो this is answer. Second question is four upon five from five upon eight, दोनों पॉजिटिव नंबर है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो, एक निगेटिव एक पॉजिटिव था, अब यहाँ पे दोनों पॉजिटिव है, तो जैसे हम फ्रैक्शन में करते हैं सेम उसी तरह से इसको करेंगे। मीन्स फाइव अपॉन एट से क्या आपको सब्सट्रैक्ट करना है, five upon eight from four, sorry four upon five from five upon eight, तो फाइव अपॉन एट आपने पहले लिया minus four upon five, okay. तो इसे चलिए सॉल्व करते हैं। सिंपली फाइव एट ज़ा क्या होता है फोर्टी, इसका एलसीएम फोर्टी हो जाएगा क्योंकि कोई कॉमन नंबर नहीं है। नीचे आपने सिंपली डायरेक्ट अब हम करते हैं फोर्टी किया, ठीक है, फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी हो गया। ऊपर आपने क्या किया, देखिए कैसे करेंगे आप समझिए इस चीज को। तो एट में फाइव से मल्टीप्लाई है फोर्टी हुआ, इसी तरह आपको फाइव में फाइव से करना होगा। आप इसको चाहिए तो इस तरह से यहाँ दिखा सकते हैं, मैंने बताया है, या आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। फाइव एट ज़ा है, फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो यहाँ पे फोर में किससे होगा, एट से मल्टीप्लाई होगा, ओके। ये स्टेप दिखाने की जरूरत नहीं होती, आप डायरेक्ट इसको सॉल्व कर सकते हैं। फाइव फाइव ज़ा हो गया ट्वेंटी फाइव, फोर एट ज़ा थर्टी टू अपॉन फोर्टी, ओके। एक प्लस एक माइनस, अब आप ये देखिए, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक प्लस एक माइनस में क्या होता है, सब्सट्रैक्ट होता है एंड बड़े डिजिट का साइन लगता है। तो थर्टी, तो thirty two minus twenty five है, सेवन होगा अपॉन फोर्टी। अब यहाँ पे बताइए साइन किसका लगेगा, थर्टी टू का, जिसके सामने ये, ठीक है। तो इस तरह से हो गया माइनस सेवन अपॉन फोर्टी। आगे का थर्ड क्वेश्चन है minus eight upon five from three upon seven, okay. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। मीन्स थ्री अपॉन सेवन से आपको क्या सब्सट्रैक्ट करना है। Third question is this and okay, ये सेकेंड क्वेश्चन है and this is first question, sorry third question है। देखिए क्या है इसमें, minus eight upon five from three upon seven, means three upon seven से आपको माइनस एट अपॉन फाइव करना। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, Three upon seven minus, ठीक है, माइनस एट अपॉन फाइव है तो एट को आप माइनस एट को आप ब्रैकेट में ले लें एंड फाइव। अब आप चाहिए तो डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम, थ्री सेवन ज़ा माइनस माइनस है, ब्रैकेट ओपन होगा, माइनस माइनस के मल्टीप्लाई में मैंने आपको बताया है प्लस होता है, तो ये हो गया प्लस एट अपॉन फाइव, ठीक है। अब आप डायरेक्ट इसको उसी तरह से कर लेंगे, सेवन फाइव ज़ा क्या होता है थर्टी फाइव, इसका एलसीएम हो जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। सेवन फाइव ज़ा है तो आपको थ्री फाइव ज़ा करना है, फिफ्टीन प्लस फाइव सेवन ज़ा है तो आपको एट सेवन ज़ा करना होगा, ठीक है। Fifty six, fifty six plus fifteen, simply दोनों प्लस प्लस है, ऐड हो जाएगा एंड आ जाएगा सेवेंटी सिक्स एंड फाइव हो गया eleven, one carry five and six and seven, seventy one upon thirty five. तो इस, ये इसका आंसर हो गया। I hope कि आपको अच्छी तरह समझ में आया हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय।